आप सभी लोगों का बहुत-बहुत स्वागत है भारत के इतिहास में पानीपत का जो तीसरा युद्ध है वो बहुत महत्तु रखता है ये बास सही है कि युद्ध में मराठों को पराजय के सामना करना पड़ा और काफी संक्या में मराठा सेनिक जो है वो युद्ध में मरे गए लेकिन श्रीवा जी के समय से जो मराठा राजनिती चल लही थी तो मनना पड़ेगा कि श्रीवा जी ने अपनी कुशलता से अपनी खशम्ता से दिन रात महिनत करके मराठों को राजनेतिक उतकर्ष के इस तर पर पहुंचाया वो भी और अरंगजेब के समय जबकि मुगलिया सल्तनत अपने सबसे उंचे सुरूप में थी शक्ति के मामले में भी दक्षन की रियासतों को काफी कुछ दबा दिया गया था उनकी सत्ता को समप्त कर दिया गया था ऐसे समय में शिवा जी ने जिस तरह से मुगलों का सामना किया और मराठों के राजनेतिक अस्तित को इस्थापित करने के लिए उन्होंने जिस तरह से संघर्ष किया उसकी तारीफ शब्दों में करना संभव नहीं है ये उन्हीं की एक शमता थी उनकी योगिता थी उन्होंने एक स्वपन देखा और वो स्वपन देख सकते थे कि अगर दिल्ली में मराठों की सत्ता इस्थापित करने का वो स्वपन देख रहे थे तो ये स्वपन देखना उनका उचित था और उस समय तो हिंदू और मुसलमानों की जैसी आज भावना है उस समय नहीं थी आप देखेंगे जब पानीपत का तेसा युद्ध लड़ा जा रहा था तो एब्राहिम खां गर्दी जो है वो मराठो के ही तोपची थे तो उस समय इसे सिती नहीं थी खुद मराठा सैनिक जो है वो बीजापूर में सेवा देते थे शीवा जी की जो पिता थे वो खुदी बीजापूर की सल्तनत में एक अच्छे बड़े उहदे पतैनात थे सरदार थे और शीवा जी को उससे लेकर को नाराज भी रहते थे जिस तरह शीवा जी जो है वो बीजापूर सल्तनत के खिलाफ गद्विदियां करते थे तो उससे लेकर को नाराज भी रहते थे लेकिन कहने कार थे कि वैसी सामप्रदाइक्ता हमको देखने को नहीं मिलती है हाँ राजनेतिक इस तर पर खीचतान चला करती थी यहाँ पर जो आपके सामने यहाँ पर तथ मैंने रखे हैं वो इस अंदास से रखा है आपके सामने ताकि चीजें बहुती कंसाइज वे में और वस्तुनिष्टिता के साथ बातों को आपके सामने रखा जाए और यह बताने के कोशिश की जाए कि किस तरह से हालात ने परस्थितियों ने मराठों को अपनी तरफ खीच लिया यह कोई नहीं जानता था कि एहमर शाबदाली से मराठों की टकर हो जाएगी होता यही है कि इनसान सोचता कुछ है और होता कुछ है पर स्थितिया जब खीच लेती है तो किसी को भी मजबूर होकर के फिर उधर जाना ही पड़ता है अभी आप देखिए यहाँ पर तो यह देखने की कोशिश की जाएगी कि आखिर मराठे जो है वो दिल्ली की राजनीती में मोगलिया जो दरबारी राजनीती होती है उसमें कैसे फस गए क्योंकि जब वो उसमें फस गए तो फिर उसका नतीजा क्या निकला कि अहमर शापदाली से टकरान अपड़ गया तो हम यह देखने की कोशिश करेंगे कि शीवा जी के समय में शीवा जी की जब मिर्ती हुई थी उस समय शीवा जी के अपने सामन्त रहते थे तो ऐसे में समन्तू का दो वर्ग जो है वो महराष्ट के अंदर पैदा हो गया और मराठा राजनीती आपस में क्या पेशवा जो है वो हमेशा जो है वो सरदारों को आपस में कहीं न कहीं मनमटाओ खुद पैदा करते थे ताकि पेशवाओं की सत्ता बनी रहे तो मराठा राजनीती जिस रास्ते बच्चल लही थी उसका परिणाम जो था वो बहुत सार्थाक नहीं निकलता हाला कि शीवा जी ने जो शुपन देखा था वो शुपन बहुत उंचा था उसमें मराठों की पूरी एकता शामिल थी लेकिन बाद में क्या हुआ कि जब पेश पित की गई जिससे टकराव जो है सरदारों के बीच में बन गया जिसका परिणाम एहमर्शा अबदाली के समय में जाकर के वो बहुत बुरा निकला वरना बराठों के पास शीवा जी के समय में आप देखिए कि औरंग जेब से किसनी टकर ली थी वहाँ बीजापुर से टक करनी है यह सारी बाते शीवा जी के अंदर है वो प्रशासा के साथ वीर योध्धा भी थे बहुत बड़े लेकिन मराठो ने अगर उनके सपन को देखा होता कि शीवा जी क्या चाहते हैं तो दिल्ली पर वो मुगलिया राजनिती जो कमजोर हो रही थी तो उसमें मराठो का अस्ते तो इस्थाफित हो जाता सत्ता वो ट्रांसफर हो जाती लेकिन थोड़ी सी कलती से बाला जी बाजी राओ जो थे वो क्योंकि एक कुशल योध्धा नहीं थे और उतने योग नहीं थे जितने की बाजी राओ थे तो बाजी राओ की जो क्षमता थी वो तो लगातार योध्ध करते थे तो इसलिए सामन्तों को उन्होंने अपने काबू में रखा लेकिन जब बाला जी बाजी राओ बन गए जब तो वो योध्धा नहीं थे वो दर्बार में रहते थे तो उससे क्या हो गया कि फिर आगे जाके समस्याइं पैदा होई क्योंकि जब लीडर जो होता है वो योध्धा नहीं होता है तो समस्याइं पैदा हो जाती है तो अब हम यहां देखने की कोशिश करेंगे कि कौन सी ऐसी परस्तितियां थी जिसके वज़े से मराठे जो है वो मुगल दरबार की राजनीती में फस गए और जिसका नतीजा क्या निकला कि फिर अहमर शापदाली से उनको चक्राना पड़ गया तो सबसे पहले हम देखते हैं कि जो कमरुदीन खा थे ये आप देखेंगे तो ये वजीर थे और निजामल मुल्क जो थे वो मीर बक्षी के पदपर थे इसी समय अवद के अंदर सफदर जंग जो हैं वहां के सुवेदार थे अवद के तो ये एक नाम आपको बताए जा र ये तो सीदी सी बात है कि फिर एहमर शाबदाली को मौका मिल गया और एहमर शाबदाली ने 1748 इसवी में लाहौर पर जो है वो कब्जा कर लिया और फिर उसके बाद क्या हुआ कि कमरुदीन खा जो की वजीर थे वो गए तो उनसे टकर हुई सरहिंद के छेतर में और एहमर पर क्योंकि जकरिया खा के मृति होगे तो उनके बेटों में संगर्श हुआ तो उनके किसी बेटे ने एहमर शाबदाली को प्रस्ताव किया एहमर शाबदाली अपनी सेना लेकर के चले आये पंजाब में और फिर सरहिंद में वो जब आगे बढ़े तो फिर कमरुदीन खा उसी वर्ष जो है वो मतलब काबुल जाना पड़ गया कंधार की तरफ जो है यानि अफगानिस्तान की तरफ कूछ करना पड़ गया फिर उसके बाद हम देखते हैं कि 26 अप्रेल 1748 को मृहमर शा की मृति हो गई थी यानि जो मुगल राजा थे उनकी मृति हो गई फिर हम द बात है कि जब अहमर शा बने तो इनका लालन पालन क्योंकि दरबार में हुआ था जादा मिलने नहीं दिया जाता था ये अपने फादर से इनको डांट भी खानी मतलब डांट जो है सुननी पड़ती थी ये जड़के जाते थे तो इनका लालन पालन इतना दवाओं में अधिनी थी और ये नर्थकी थी, मोहमध शा ने इन से शादی कर लिया था, तो जब राज माता उधंबाई के हाथ में सत्ता आ गई और आहमध शा जो है वो नाम मात्र के ही एक मुगल सुल्तान बने रहे, तो क्या हुआ कि राज माता उधंबाई ने पैसे लेके लेकर ले थे यह जो है वो पंजब के अंदर जो है वो थो है वो शूववेद़ थे यह कमुरूद दीन खान जो मारे गए थे अहमद शूबधाली से उन्हीं के बेटे थे थे यह तो पंजब में इन सुवेदार बना दिया गया था जब आहमद शाअवडाली उसके बाद जब ये बने तो अहमद शाअवडाली उस समय 1748 में क्योंकि कमरोट दीन खाने एक गहरी चूट दिया था हमद शावडाली को तो उसी का बसला लेने के लिए 1749 में तो बारा पंजाब में आ गए लेकिन ध्यान रखने की बात है कि इस समय जो वजीर का पत्था वो सवदर जंग के हाथ में आ गया था अब सवदर जंग के हाथ में आ गया तो सवदर जो थे वो अवद के नवाब थे लेकिन वो शिया थे और ये मुईनुल मुल्क है ये तुरानी अमीर हैं और त भास में ढुएय मुलक कोरह नहीं मिल पाई तो इन्होंनेक्स अभाद क्वाद छेचे लिए उसके बाद क्या हुआ है कि दो बार है 1761 क्याहण में पिर पैसे के लीए अागे और इस gerek कि फिर दोबारा जो है वह सब्दर धाल टाइर। अगर मदद मिली होती तो कोई बाट होती तो यह हमने देखा अब आप देखिये कि जब वजीर सफ्धर जंग बने थे, तो शुबह देखिये और अहमर शाब बंगश में काफी दुश्मनी चला करती थी तो ऐसे में इनको काबू में करने के लिए सब्दर जंग ने क्या किया किया कि मलहार राव होलकर और जयापा सिंधिया से जो है वो एक संधी कर लिया 1752 में अस्थाई संधी कर लिया और अजमेर और आगरा का इलाका उनके सुपु करके अहमद शाब बंगश के उपर दौआप के छेतर में हमला कर दिया तो ऐसे में रुहेला सरदार जो थे अहमद शाब बंगश यह हिमाले की तलहटी में वहां भाग गए क्योंकि लड़ना संभव नहीं था तो यह एक स्थिति हमको दिखाई पर लगए अब उसमें क्या हुआ कि जब सवदर जंग जो इन्होंने अहमद शाब बंगश को पीशे कर दिया तो समराज के समरक्षक के भूमिका में आ गए यह जब आ गए तो कहीं ना कहीं घवंड होता है गुरूर आत्मी के अंदर आ जाता है तो जब सवदर जंग के अंदर घवंड आया तो मुग फिर इतमाद दौला को वजीर बनाया गया और इमादूल मुल्क को मीर बक्षी बना दिया गया ये निजाम के पोते थे और ये कमरुद्दीन के बेटे थे इतमाद दौला ये वजीर बन गए और ये सब तूरानी अमीर है सुननी है ये तो सवदर जंग क्योंकि शिया थे इरानी थे वो तो ऐसे में उनको कंट्रोल करने के लिए इन लोग ने क्या किया कि सवदर जंग को हराने के लिए जो है वो अन्ताजी मंकेश्वर जो मराठा सरदार थे इनसे जो है और नजीब खां इनसे मदद ली इन लोग ने इतमाद दौला और इमादूल मुल्क ने त क्योंकि नजीब खां भी जो है सवदर जंग से उनकी जंग चला करती थी तो हुआ हिया कि सवदर जंग जो है वो प्रयास उनका विफल हुआ गया जो दिल्ली लूटने का प्रयास किया था क्योंकि जब सवदर जंग को दिल्ली दरबार से हटाने की कोशिश की कि तो जाट ली तो सफदर जंग का प्रयास पूरी तरी के से विभल हो गया क्योंकि आप तो शक्ती बहुत बढ़ गई थी तो ऐसे में क्या हुआ कि जो जब सफदर जंग दोबारा अपना अवद चले गए फिर मानिसी बात है कि वो टक्कर नहीं ले पाया तो चले गए संधी हो गई 1769 में जो है इनकी हत्या भी करा दी और फिर आजिस उद्दीन को आलम गिर दूतिय के नाम से गद्दी पर बैठा दिया तो यहां तक हमने घटना करम देख लिया कि कैसे दरवारी राजनेती मुगलिया सल्तर पर चल लही थी अब उसके बात देखिए फिर इमाद को सफदर जंग के बीच जब जंग चल लही थी तो उसी समय इन लोगों ने जो है वो पेशवा के पास लेटर भेजा था कि हमारी मदद करी अलग अलग से तो पेशवा न जो है रगुनात राव को भेजा था लेकिन रगुनात राव जब तक पहुंचे तब तक इन दोनों लोग के पीच में संधी हो गई थी जब संधी हो गई मानिसी बात है तो अब क्या किया जा तो रगुनात राव बहुत बड़ी एक सिना लेकर के आ गए थे तो ऐसे में जब सवदर जंग ने सत्रह सो बावन में संधी किया था अस्थाई तो उसमें अजमेर और आगरा का इलाका भी जो रगुनात राव थे वो जो है उन्होंने आगरा और अजमेर पर यानि राजपूताना के छेतर में और आपके दवाप के छेतर में पूरे इलाके को लूटा तो ऐसे में जाटों की भी नाराज की हो गई और राजपूत के जो राजपूताना के इलाका वहां के सरदार वी नाराज हो गये तो ऐसे में रगुनात राओ, ने इस तरह से अत्याचार किया था कि राजपूतों के बीच में और जाटों के बीच में और आम जंता की बीच में भी कही-न-कही मराठों किया एक अम्मान जो था वो धिरे से कम हो गया था वो यही वज़ा बनी थी कि जब एहमाश्य अब्दाली से दुआ तो मदद नहीं मिल पाई थी तो ऐसे में क्या हुआ कि मलहार राव होलकर ने दुआप के छेत्र को बहुत लूटा और जयापा सिंधिया ने जो है और दत्ता जी ने राजपूताना को लूट लिया तो ऐसे में वहाँ पर क्या हुआ एक तरह से कहा जाए कि मराठो को ले करके एक गुस्ता जो है वहाँ के सरदारों में देखने को मिलता है तो फिर हम देखें आगे अबदाली ने 1752 में मुईनुल मुल्क को पंजाब का सूबा सूब दिया जब पंजाब का सूबा पहुंचा था तो इमाद ने क्या किया कि इमाद ने सोचा कि अब हम पंजाब को हतियाने की कोशिश करें और फिर क्या हुआ कि वहाँ पर हमला करके जो मुईनुल मुल्क थे उनको हटा दिया और अपने आदमी को पंजाब में सूबेदार बना दि तो सीधे से चुनौती देने वाली बात हो गए एहमर्शाब्दाली को क्योंकि मुईनुल मुल्क को ही उन्होंने पंजाब का सूबा सौपा था तो ऐसे में क्या हुआ है एहमर्शाब्दाली जो है वो 1757 में खुद चले आए और दिल्ली पे आकर के हमला कर दिया और काफी कांड चल ला था दो आपके छेतर में तो वहां पर न तो मराठे उपस्थित हुए और नहीं राजकूत आए और नहीं जाटों ने बहुत प्रतिरोत किया जाटों ने तो हमला किया था लेकिन एहमर्शाब्दाली की सेना ने काफी जादा उनको चोट पहुंचाई थी तो उससे वो पीछे अट गए तो पूरा इलाका जो वरंदावन का है आपके मत्रौा के अलाका है उसको साइनिकों ने लूटा और काफी पैसा लेकर के वो एहमर्शाब्दाली चले गए तो हमने यहां तक इस मामले को देखा अब देखिए फिर क्या होता है अब यह ऐसी इस् करके जो चले गए फिर तो नजीब को जो है दिल्ली का एक दाइत तो सौप करके उचले गए थे नजीब खां को जिनकों की नजीब उद्दौला कहा जाता है तो समराट ने मराठों से मदद मांगी कि हम नजीब को हटाए जब एहमर्शाब्दाली चले गए तो नजीब उ अब्दाली को कि हमको हटा दिया गया है और लेटर वहाँ पे अब्दाली के पास पहुंचा तो ऐसे में रगुनात राव और मलहार राव होलकर ने लाहौर पर जाकर के कबजा कर लिया जब कबजा कर लिया तो फिर अब्दाली के लिए खुली चुनोती थी तो बो फिर वहा भाव और विश्वास राओ के अधीन पेश्वा को जो पर सूचना मिली कि दत्ता सिज्जी सिंधिया जो हैं वो अबदाली से लड़ते हुए खटम हो गए हैं तो उन्होंने जो है बाइस हजार की एक फाउज और फिर इबराहीम खांगरदी के अधीन तीन हजार तोपचीयो का मतलब एक दस्ता जो था वो साथ में भेजा और ये सेना जो है वो दिल्ली के पास आ गई पिस 14 जनवरी 1761 को पानी पत का युद्ध हुआ अब इस युद्ध में कुछ ऐसी गलतिया थी कि जिसके वज़े से मराठो को जो हार खानी पड़ गई क्योंकि ना तो उनको अबदाली अगर चले गए तब तो फिर मराठे दिल्ली पे भी कब्दा कर लेंगे और हमारे इलाके को यानि अवद का जो छेतर है उस पर भी कंट्रोल कर सकते हैं तो हमेशा के लिए हमें मराठो के अधीन होना पड़ेगा तो ऐसे में क्या हुआ कि सवदर जंग जो है वो जाटो के अधीन अलाका था उसके वहाँ पर कंट्रोल करने की बात थी और जिस तरीके से लूट मार की गई थी तो वो जो पुरानी यादे हैं वो ताजा बनी थी तो ऐसे में सूरज मल भी जो है निश्क्री पड़े रहे राजपूताना छेत से भी कोई मदद नहीं मिल प रखा था ताकि मराठो कोई मदद न मिल पाए अब ऐसे में पैसे किल्लत दोनों तरफ थी रसत की कमी दोनों तरफ थी भोजन की काफी कमी थी मराठो के शिविर में और एहमर्शा अब्दाली को नजीब दौला के तरफ से काफी जादा मदद पहुंचाई जा रही थी तो राठो के कहा जा कि फेवर में बात जो नहीं रही कि कहीं से मदद नहीं मिल पाई और एहमर्शा अब्दाली को सब्दर जंग के तरफ से भी मदद मिल लही थी नजीब दौला भी मदद कर रहे थे तो ऐसे में संगर्ष जो हो गया फिर सदा शिवराव भाव जो थे वो इतिहासकारों ने ये बात लिखी है जब युद्ध होता है तो गलती ये हुई कि अपने आसपास के छेतर में यानि जो परंपरागत लड़ने का अंदास था मराठों का उसको कायम नहीं किया गया बलकि अपने शिवर के आसपास एक गहरी खाई जो है वो खोद दी गई औ पे थे एहमर्षा अफदाली ने अपनी पूरी सेना को जो है वो बिखेर रखा था और खास करके नजीब उद्धौला के जो सैनिक थे और सब्दर जंग के जो सैनिक थे उनको आगे किया हुआ था और अपने सैनिकों को उनके पीछे रखा था ताकि वो लोग धोका दे कर क भागना जाएं, सब्दर जाएं के सैनिक और नजी बुद्दालों की खत्रा बना रहता है तो क्यूंकि वो कुशल सेना नायक थे हमाशा अब्दाली मदेशिया में लडने के बहुत अन्वहो था तो नौ बजे के आसपास जो है सुबह जो लडाई शुरू ही, बारा बजे त जब मराटा सैनिक भागे तो जो खाई खोद रखा था उसी में सब गिर गए जाकर गए, जो खाई खोदना वो घाटक हो गया, क्योंकि उस खाई को पार नहीं कर पाए उसी में गिर गए, और काफी बड़ी संख्या में जो सैनिक हदाहत हो गए, लगबग 20,000 सो उपर 28,000 क उपर सैनिक जो है मारे गए थे, तो कुल खुला सा ये निकला कि बाला जी बाजी राव जो थे वो अगर उनकों नहीं कूट नितिक अपना परिशा दिया होता तो एहमाशा अबडाली से संगर्श के जरूरत नहीं थी, अगर बादचीत की गई होती, सदाशीव राव को लगता था कि हम अबडाली को हरा देंगे, अबडाली को बहुत शेष्ट सिनानायक नहीं आई, वो ये मान के चलते थे, क्यों वो खुद वे एक युद्धा थे, तो इसी वज़े से क्या वह मिस कैलकुलेशन एक गलत फैसला हो गया कि वो बादचीत कर लेना चाहिए था मुसलमान शासना कर रहे थे, तो दिल्ली पकर मराठों का कबजा हो जाता, तो कोई ऐसी दिक्कत नहीं थी, अगर मुसलमानों के अधीन हिंदू को एक बड़ा समुदाय समू जो है, वो उनके अधीन रह सकता है, सरदार हिंदू भी रहते थे, तो अगर पोजिशन बदल ज क्योंकि अगर अबदाली गुहरादिया होता, मराठों ने, और दिल्ली पर नियंत्रल हो जाता, तो बकसर का युद्ध जो हो था, उसका नतीजा जो है, वो दूसरा होता, लेकिन समय की आवशक्ता कुछ और रही होगी, तो ये कहा जा सकता है कि जिस तरह से दरवारी पहराएंगे, लेकिन उसको मेंटेन करने के लिए मराठा छेदर से सेना वहाँ पर जाना, ये बहुत मुश्किल था, तो ऐसे में पंजाब की राजनीती और मुगलिया दरवार की राजनीती में फस जाना, इसमें सब्दर जंग है, तो तरह तरह की जो ये राजनीती, ईरा तूरानी, तूरानी और क्या कहते हैं, आपके अफगानियों के बीच में जो मराठा फस गए, तो जिसके बज़े जो एक सपन देखा था, जो एक मेहनत करके, शिवा जी ने कहीना कहीं एक बड़ी शक्ती जो है वो निर्मित की धी, बाद में उनके वन्शचों को भी सत्ता से बिदखल कर दिया गया, पेश्वाओं के धीन सत्ता चली गई, तो कुल मिला करके, जो मेहनत की गए थी, जो उन्होंने सुपने देखा था, वो कहीना कहीं पूरा नहीं हो पाया, हाला कि युद्ध के बाद दुबारा मराठे उठ खड़े हुए, लेकिन फिर भी एक सिहास की पुस्तो को जो लोग पढ़ते हैं, तो कहीं न कहीं एक रहता है कि इतनी बड़ी संख्या में, मराठा सेनिक मारे गए थे, मराठों ने भी वीजापूर के साथ मिलकर के हमेशा साथ दिया था, तो हिंदू मुसलमानों की कोई ऐसी भावना देश में नहीं थी, तो अगर ना होती तो शायद इस युद्ध का नतीजा कुछ और होता हूँ, फिर किसी दिन किसी टॉपिक पर आपके सामने वीडियो प्येश किया जाएगा, आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद,